हेलो, तो इस वीडियो में हम Kc इक्वेशन से रिलेटेड उन प्रॉब्लम्स को वहीं से पढ़ना कंटिन्यू करेंगे। चलें अब अपनी फाइनल एग्जाम्पल प्रॉब्लम को देखते हैं जो थोड़ी मुख्तलिफ है। प्रॉब्लम ये है कि एक रिएक्शन में PCl3 और Cl2 PCl5 form करेंगे, जहां इक्विलिब्रियम कांस्टेंट 0.13 डेसीमीटर क्यूब पर मोल है एक ख़ास टेम्परेचर पर, जबकि इक्विलिब्रियम कॉन्सेंट्रेशंस ऑफ PCl3 और Cl2 10 हैं और 9 मोल पर डेसीमीटर क्यूब हैं रिस्पेक्टिवली। तो आपके ख्याल में PCl5 की इक्विलिब्रियम कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी? इस प्रॉब्लम में हमारे पास PCl3 की कॉन्सेंट्रेशन है जो 10 मोल डेसीमीटर क्यूब है, क्लोरीन की कॉन्सेंट्रेशन 9 पर मोल डेसीमीटर क्यूब है और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Kc 0.13 decimetre cube पर मोल है। अब हमें PCl5 की कॉन्सेंट्रेशन मालूम करनी है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन मिसिंग है और Kc के बजाय कॉन्सेंट्रेशन ऑफ PCl5 की ज़रूरत होगी। ये शायद कंफ्यूजिंग लग रहा हो, लेकिन इन स्टेप्स को फॉलो करना याद रखें जो हमने पहले देखे थे। यहाँ आप देख सकते हैं कि कैसी इक्वेशन मौजूद हैं। यहाँ PCl3 और Cl2 के दरमियान रिएक्शन होगा जो कंबाइन होकर PCl5 बनाएंगे। PCl3 और Cl2 रिएक्टेंट साइड पर हैं और PCl5 प्रोडक्ट साइड पर है। इस इक्वेशन को बैलेंस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पहले ही बैलेंस्ड है। आइए Kc एक्सप्रेशन को लिखते हैं। ये कहती है कि Kc is equal to the concentrations of PCl5 over the concentrations of PCl3 and Cl2. अब हमें इन वैल्यूज को पुट करना है और फिर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ PCl5 को मालूम करेंगे। तो वैल्यूज को पुट करके हमें राइट साइड पर ये इक्वेशन मिलेगी 0.13 equals PCl5 over the product of 10 and 9. जब हम इसे रीअरेंज और मजीद सॉल्व करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिल जाएगी जो स्क्रीन पर मौजूद है, जहां PCl5 equals 0.13 multiplied by 10 multiplied by 9 which is equal to 11.7 mole per decimeter cube. तो PCl5 की कॉन्सेंट्रेशन 11.7 मोल पर डेसीमीटर क्यूब होगी। जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, इन प्रॉब्लम्स को प्रैक्टिस करते रहने और इन्हें सॉल्व करने से ये आपके लिए बहुत इजी हो जाएगी। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे और अगर आप मज़ीद जानना चाहते हैं तो हमारी अगली वीडियो देखें।